पिछले काफी अरसे से हड़ताल पर चल रही आशा वर्कर यूनियन की ओर से आज करनाल के कर्ण पार्क में इकट्ठा होकर रोष प्रदर्शन किया गया। इस दौरान सरकार के खिलाफ नारेबाजी की गई। आशा वर्कर यूनियन के नेता ने कहा कि कोरोना काल में आशा वर्कर द्वारा बड़ी बखूबी से अपनी ड्यूटी निभाई गई एवं कोविड उन्नीस के खतरे को भी दरकिनार करते हुए उन्होंने घर घर जाकर विभाग की सेवा की, परंतु सरकार द्वारा उनकी मांगों को पूरा नहीं किया जा रहा, न ही उनको एंड्रॉयड फोन दिए जा रहे हैं जिससे कि वह अपने कार्य को बखूबी से कर सके। उन्होंने मांग करते हुए कहा कि सरकार उनकी लंबित मांगों को जल्द से जल्द पूरा करे ताकि वह अपनी सेवाएं निरंतर बखूबी से निभाती रहे। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री द्वारा उनकी मांग जो मान ली गई है उनको भी पूरा नहीं किया जा रहा है, जिससे आशा वर्कर में रोष व्याप्त है। उन्होंने मुख्यमंत्री के आवास का घेराव करने की बात भी कही। बताते चले कि आशा वर्करों ने रोष जताते हुए कहा कि वे काफी अरसे से अपनी मांगों को लेकर धरने पर हैं, परंतु सरकार का कोई नुमाइंदा उनकी बात को नहीं सुन रहा, जिसके रोष स्वरूप उन्होंने धरना प्रदर्शन का रास्ता अपनाना पड़ा। इस अवसर पर बड़ी संख्या में आशा वर्कर मौजूद रही।
दोस्तों, मैं हूं तरुण मदान और आप इस समय देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपको बता दूं कि मैं इस समय मौजूद हूं करनाल के करण पार्क में। मैं आपको बता दूं कि इस समय आप मेरे पीछे देख सकते हैं किस तरह से आशा वर्कर जमकर सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं, अपना रोष प्रदर्शन, अपना रोष व्यक्त कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि इनको कोरोना के दौरान, कोरोना जब अपने चरम सीमा पर था, इनको कोरोना योद्धा कहा गया था। इनको कई कई इनको कई आश्वासन दिए गए थे कि इनके साथ ऐसे किया जाएगा, इनको ये बेनिफिट मिलेगा। मैं आपको बता दूं कि इनका काम क्या था। इनका काम ये था कि इन्होंने घर घर जाकर सर्वे किया कि जो लोग बाहर से आए उनकी रिपोर्ट सरकार तक पहुंचानी है, प्रशासन तक पहुंचानी है। इसके अलावा घर के अंदर किसी सदस्य को कोई बीमारी है तो उसकी रिपोर्ट भी इन्होंने प्रशासन को देनी है। ये मैं आपको बता दूं कि इन्होंने सात अगस्त से लेकर छब्बीस अगस्त तकरीबन उन्नीस दिन तक इन्होंने हड़ताल रखी, हड़ताल पर रहे। तब सी एम साहब के ओ एस डी ने इनको आश्वासन दिया था कि वो इनकी मांगों पर ध्यान करेंगे और उनको हल करवाने का प्रयास करेंगे। लेकिन उसके बाद से अब तक इनकी मांगों पर ना तो गौर सरकार ने गौर किया, मजबूरन इन्हें अब बैठना पड़ रहा है। आप देख सकते हैं आज मेरे मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं, मैं इनसे बात करूंगा। कर्मचारी नेता मैडम, आपका सबसे पहले आपका नाम?
सुदेश रानी। डिश।
सुदेश जी, आपका जो है जो मुख्य मांग है वो अब क्या है?
हमारी मुख्य मांग ये है कि जो हमारा कोरोना योद्धा का नाम दिया गया, जो हमने कोरोना के टाइम हाउस टू हाउस जाके सर्वे किया, सभी उस टाइम सभी अपने घर के मेंबर सभी घर में ही मौजूद थे, अंदर बंद थे और आशा वर्करों ने उनके सर्वे भी किया। आशा वर्करों ने फूल भी बरसाए, थाली भी बचाई, दिए भी जलाए आशा वर्करों के वास्ते। और एक तरफ सरकार कोरोना योद्धा कह रही है, दूसरी तरफ आशा वर्करों को जोखिम भत्ता जो चार हजार रुपये देना था वो सरकार ने आशा वर्करों को जोखिम भत्ता भी नहीं दिया और उसके बजाय आठ एक्टिविटी का पैसा सरकार ने हमारा काटा हुआ, ये भी नहीं दिया। हमारी जो अपनी उसकी थी अपनी दो हज़ार अठारह का नोटिफिकेशन जारी हुआ था हमारा छब्बीस उसको, तो सरकार ने वो लागू नहीं किया। नोटिफिकेशन भी जारी है हमारी, उसमें डिमांडें काफ़ी हैं जो सरकार ने लागू करनी है, सरकार ने हमारी वो मांगे भी नहीं लागू की। और हम ये भी कह रहे हैं हमारा जोखिम भत्ता भी दिया जाए। और सरकार से क्या बोला गया अभी हमारी जो मेन मांग है अपनी एंड्रॉयड फ़ोन की भी वो दिया जाए। जैसे पे अलमारी हो गया, एंड्रॉयड फ़ोन, जैसे इनसे सर्वे कराया गया अब कोरोना के टाइम में ये ऑनलाइन, तो आशा वर्करों के पास फ़ोन नहीं था, किसी ने अपने बेटे के फ़ोन से किया, किसी ने अपने घर वाले के फ़ोन से किया, कि यानी कि सौ परसेंट आशा वर्करों में दस परसेंट आशा वर्करों के पास बड़ा एंड्रॉयड फ़ोन है। और ना सैनिटाइज़र दिया गया, ना मास्क दिए गए आशा वर्करों के इस दौरान। सरकार से हम ये मांग करना चाहते हैं कि जो हमारा मांगे हैं, जायज़ मांगे हैं, हम वो मांग रहे हैं, हमें वो दी जाए।
मैडम, अगर अब सरकार के सरकार के साथ या सरकार के किसी प्रतिनिधि के साथ आपकी कोई बात हुई है?
हाँ जी, इस दौरान कई बार सरकार के प्रतिनिधिमंडल के साथ हमारी दो तीन बार वार्ता हो चुकी है जो विफल हुई है। और आठ अक्टूबर को यहाँ पे इकट्ठा हुई थी पूरे हरियाणा के आशा वर्कर, तो यहाँ पे हमारे जो ओ एस डी के ओ एस डी है अपने मंत्री के ओ एस डी जी बटला जी, उन्होंने बीस तारीख का टाइम दिया था। उस दिन भी वो हमारे टाइम नहीं मिल पाए, ना उन्होंने बोला भी यार चुनाव है वहाँ बड़ौदा में और सी एम नहीं मिल सकते, यानी कि सारा ही उन्होंने कैंसिल कर दिया जो हमारे साथ बातचीत करना था।
अगर अब सरकार आपकी मांगे नहीं मानती तो आगे आपका क्या प्लान रहेगा?
हमारा आगे का प्लान ये है कि अगर सरकार ने हमारे से नहीं बात की तो छब्बीस इसको नवंबर को पूरी टोटल की टोटल हरियाणा की आशा वर्कर हड़ताल पे रहेंगी और उसके बाद स्टेट के कमेटी के फैसले अनुसार जो आगे का फैसला छब्बीस नवंबर को ही सुनाएंगे।
आज आप यहाँ पर एकत्रित हुए हैं, आज आपका क्या प्लान है?
हमारा ये प्लान है कि हम सी एम की कोठी पर जाएंगे और सी एम की कोठी का घेराव करेंगे और बोलेंगे क्या था या तो हमारा मिलने का टाइम करे और हमारा समस्या का समाधान करे।
ये देखिए, ये थे हमारे साथ कर्मचारी नेता सुदेश जी, जिन्होंने विस्तार से जानकारी दी कि आखिर इनकी समस्याएं क्या हैं, इनकी समस्याएं क्या हैं और सरकार से इनकी क्या मांग है। सरकार से इनकी वार्ता हो चुकी है दो से तीन बार, लेकिन सभी विफल रही है। अगर आज आज अगर सर ये अब कुछ समय के बाद ये सी एम की कोठी का घेराव करेंगी और उनसे मांग करेंगी या तो इनसे मिलने का समय दिया जाए या उनकी मांगों पर जान और उनकी मांगों पर गौर किया जाए, क्योंकि उनकी मांगें जायज़ है नाजायज़ नहीं। मैं Tarun Madan, senior camera person Sunny Chaudhary, Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.